नमस्कार दोस्तों, मैं पवन दादी स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel digital tyari पे। जी हां दोस्तों, clock का हमारा टॉपिक चल रहा था, बिल्कुल आगे का पार्ट हम लेके तैयार हैं आपके सामने। clock के अंदर जो क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों, कल हमने सीखा था जिसमें मिरर इमेज और वाटर इमेज के क्वेश्चन पूछे थे दोस्तों, और उसके आगे कोण वाले एंगल वाले क्वेश्चन जो हमसे पूछे जाते हैं उस टाइप के कुछ क्वेश्चन किए थे, उन्हीं की दोस्तों आज फिर से प्रैक्टिस करेंगे। कोण की प्रैक्टिस करने से पहले मिरर और वाटर इमेज को थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं दोस्तों, कुछ क्वेश्चन उससे रिलेटेड कर लेते हैं ताकि हम वो भूले नहीं और उससे आगे की चीज़ें बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर पाएँ। बिल्कुल क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, if the time in clock is 324 4 by 13, what is the time in mirror image। देखिए दोस्तों, कल जो क्वेश्चन हमने देखे उससे बेहतरीन क्वेश्चन, उससे टफ लेवल के क्वेश्चन आपके सामने आएंगे। देखिए कल हमने सिंपल क्वेश्चन किए थे, सिंपल यहाँ पे टाइम तीन चौबीस दे दिया या पाँच सत्ताईस दे दिया, पाँच सैंतालीस, जो भी कुछ टाइम दे दिया। आज यहाँ पे कुछ मिश्र भिन्न में हमें दिखाई दे रही है मिनट जो है दोस्तों, ये क्या है, चौबीस चार बटे तेरह मिनट है। ये क्या है, चौबीस चार बटे तेरह मिनट है। यदि घड़ी में समय तीन चौबीस चार बटे तेरह मिनट है, तीन बजकर चौबीस सही चार बटे तेरह मिनट है, तो दर्पण प्रतिबिंब में समय क्या होगा, हमें ये बताना है दोस्तों। बिल्कुल बेसिक तरीका हमने सीखा था कि जब भी हमसे पूछा जाता है दोस्तों दर्पण प्रतिबिंब या मिरर इमेज पूछा जाता है, तो हम क्या करते हैं दोस्तों, तेईस साठ में से घटाते हैं। किस में से घटाते हैं दोस्तों, तेईस साठ में से घटाते हैं। अभी हमें टाइम दिया दोस्तों तीन बजकर चौबीस सही चार बटे तेरह मिनट, तीन बजकर चौबीस सही चार बटे तेरह मिनट दिया। जब इसमें से इसको घटाएंगे दोस्तों, घटाएंगे तो हमारे सामने इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए हमें पता मिश्र भिन्न जब भी हमें दे रखी होती है दोस्तों, तब हम क्या करते हैं, उसको एक सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। तो तेरह चौक बावन, तेरह दूना छब्बीस और पाँच इकतीस दोस्तों, और तीन सौ बारह में चार जोड़ेंगे दोस्तों, ऊपर वाले चार हम ऐड करते हैं न्यूमरेटर वाले अंश वाले, तो कितने हो जाएंगे, तीन सौ सोलह हो जाएंगे। तीन सौ सोलह बटे तेरह हो जाएगा। इसको हम क्या लिखेंगे, तीन सौ सोलह बटा तेरह लिख देंगे। अब देखिए दोस्तों, ये लिखने के बाद में हम माइनस करेंगे, साठ में से माइनस करेंगे किसको, साठ में से माइनस करेंगे तीन सौ सोलह बटे तेरह। देखिए एक बार इस चीज से बता देता हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीका भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, थोड़ा सा संयम रखिएगा क्वेश्चन के अंदर। अभी देखिए एलसीएम आएगा दोस्तों यहाँ से तेरह। अब इसके बट्टे में कुछ नहीं, मतलब हमें क्या समझना दोस्तों, बट्टे में कुछ नहीं मतलब हमें समझना एक, एक का भाग तेरह में तेरह बार जाएगा, तेरह को तेरह छके इकहत्तर, सात सौ अस्सी हो गया दोस्तों, माइनस एक बार जाएगा तीन सौ सोलह माइनस कर लीजिए, कितना आ जाएगा यहाँ से, कितना आ जाएगा, दस में से छः चार गया, सात में से एक छः आएगा और सात में से तीन चार आएगा दोस्तों, चार सौ चौसठ बटे तेरह, ये हमारे पास में टाइम आया। अब देखिए तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे दोस्तों तेरह से डिवाइड करेंगे दोस्तों, तेरह तीन उनतालीस, सात चौहत्तर, तेरह बचे पैंसठ, नौ बटे तेरह, पैंतीस सही नौ बटे तेरह मिनट हो गया। ये क्या हो गया, पैंतीस सही नौ बटे तेरह मिनट। और यहाँ से इसको माइनस करेंगे दोस्तों तो बीस बचेगा, बीस बजकर पैंतीस सही नौ बटे तेरह मिनट हमारा आंसर आया। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों वो देख लीजिए। इसको हम लिख सकते हैं आठ बजकर पैंतीस सही, देखिए बारह बारह आठ बीस होते हैं तो आठ बजकर पैंतीस सही नौ बटे तेरह मिनट हो गया, नौ बटे तेरह मिनट। इसी चीज को सिंपल वे में सोल्व करना है दोस्तों, इतना टफ लेवल हमें बनाना नहीं क्वेश्चन का, हवा नहीं बनाना, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। सिंपल से कैसे कर सकते हैं, तेईस साठ में से तो घटाना ही है, तेईस साठ में से तो हमें घटाना ही है, लेकिन ये जो चीज दी है दोस्तों इसको सिंपलेस्ट तरीके से, अभी देखिए इतना बड़ा कैलकुलेशन हो जाएगा, इतना बड़ा कैलकुलेशन हमें नहीं करना, हमें बिल्कुल बेसिक तरीका अपनाना दोस्तों। यहाँ से देखेंगे, देखिए तेईस साठ को हम क्या लिख सकते हैं, तेईस साठ को हम लिख सकते हैं तेईस उनसाठ साठ। अब देखिए तेईस उनसाठ साठ का मतलब क्या हुआ, साठ सेकंड, साठ सेकंड अगर इसमें मिला दे तो, तो साठ मिनट हो जाएगा। साठ मिनट का मतलब एक घंटा होता है और वो एक घंटा इसमें ऐड कर देंगे तो चौबीस घंटे हो जाएंगे दोस्तों। तो चौबीस घंटे को अपन इस टाइप से लिख सकते हैं। अब माइनस करना है हमें, या फिर इसको मिनट में चेंज कर लीजिए दोस्तों, एक आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब देखें माइनस कर लीजिए, तीन चौबीस, तीन चौबीस, और ये जो आपका टाइम है दोस्तों चार बटे तेरह, इसको अलग से माइनस कर लीजिए। अभी माइनस करेंगे दोस्तों कितना आएगा, देखिए सबसे पहले एक में से चार बटे तेरह माइनस कर लीजिए, एक में से चार बटे तेरह माइनस करेंगे तो बच्चा भी बता देगा, इनका एलसीएम आएगा दोस्तों तेरह, तेरह माइनस चार हो जाएगा, नौ बटे तेरह यहाँ से आ जाएगा, नौ बटे तेरह आ जाएगा। ऊपर वाले में अब इसमें यहाँ से नौ बटे तेरह आ गया। अब इसको करेंगे नौ में से चार दोस्तों पांच, पांच में से दो जाएगा तीन, और इधर देखिएगा तेईस में से तीन जाएगा दोस्तों बीस हो जाएगा, बीस, बीस मिनट सॉरी बीस घंटे पैंतीस मिनट नौ बटे, इसको हम लिख सकते हैं पैंतीस नौ बटे तेरह मिनट। अब देखिए इसको क्या लिखेंगे, आठ बजकर पैंतीस सही नौ बटे तेरह मिनट। ये इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, ये मल्टीप्लाई में नहीं होता, ये प्लस में होता है, मतलब पैंतीस मिनट के बाद में नौ बटे तेरह और एक्स्ट्रा मिनट या जो सेकंड आएगा इधर वो हम बोल सकते हैं। अभी हमारे सामने इधर मिनट ही लिया हमने तो नौ बटे तेरह मिनट होगा, पैंतीस से नौ बटे तेरह मिनट, ये हमारा आंसर हो जाएगा।
संयम रखें दोस्तों, अगर आपको ये क्वेश्चन समझ नहीं आया है तो एक और क्वेश्चन इसी टाइप का लेता हूं, बिल्कुल आपको आसानी से समझा के रहूंगा दोस्तों, ये मेरी गारंटी है। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम के अंदर आते हैं तो हमें सीखने जरूरी है। बिल्कुल एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिए चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल तरीके से हम सीखेंगे इसको। वापस से क्वेश्चन को पढ़िए। If the time in clock is 9:28 4/7, what time will be appear in mirror image. एक कांच के अंदर, मिरर के अंदर, ग्लास जो हमारे सामने लगा है, साइड में लगा है clock के, उसमें घड़ी का टाइम कैसे दिखेगा। घड़ी में समय 9:28 4/7, तो दर्पण में कितना समय दिखाई देगा हमें ये बताना है दोस्तों। बिल्कुल आसानी से इसको सोल्व करेंगे दोस्तों। हमें सबसे पहले ये देखना है कि निकालना क्या है। हमें निकालना है दर्पण प्रतिबिंब, मिरर इमेज जिसे बोलते हैं दोस्तों। हमें क्या निकालना है, दर्पण प्रतिबिंब निकालना है, मिरर इमेज निकालना। मिरर इमेज जब भी निकालना दोस्तों तो हमें पता है हम किस में से माइनस करते हैं, तेईस साठ में से करते हैं। और जब अभी जो बिल्कुल सिंपलेस्ट तरीका इधर मैंने बताया था दोस्तों, हमें क्या करना है, जब भी इस टाइप से कोई फ्रैक्शन में वैल्यू देता है चौबीस चार बटे तेरह, इस, इस टाइप से कोई भी वैल्यू दी है दोस्तों, तो फर्स्ट मेथड तो अपना ये है और सेकंड मेथड अपना है ये। सेकंड मेथड है अपना ये, ये इजी तरीका है, ये आपका सोल्व करने का इजी तरीका, तो यही अपनाना। अपने को क्या करना, तेईस उनसाठ एक में से माइनस कर लेना। किस में से कर लेंगे दोस्तों, तेईस उनसाठ एक में से माइनस कर लेना। अब देखिएगा दोस्तों कितना टाइम दिया है, 9:28 और फ्रैक्शन में क्या दिया फोर बाई सेवन। अब अगर मैं उनसाठ में से माइनस करता तो यहां से अट्ठाईस साते वन नाइन्टी सिक्स और प्लस फोर करता दोस्तों तो दो सौ बटे सात बहुत बड़ी वैल्यू होती, फिर कैलकुलेशन में भी हमें दिक्कत आती। तो हमें बिल्कुल सिंपल तरीका ढूंढना है दोस्तों, सिंपलेस्ट तरीका जिससे हम आसानी से आंसर दे पाए। अभी यहाँ से देखेंगे एक में से घटाएंगे चार बटे सात को, एक में से चार बटे सात को घटाएंगे दोस्तों तो एलसीएम आएगा सात, इसके बटे में कुछ नहीं, मतलब एक मान सकते हैं, एक से सात में सात बार, सात को एक से मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों सात आएगा। मैथ्स में हमने ये तो सीखा ही है एलसीएम लेना वगैरह। सात से सात एक बार जाएगा, एक को चार से गुणा करेंगे चार आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे माइनस होगा या माइनस हो जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, सात में से चार जाएगा तीन, तीन बटे सात, थ्री बाई सेवन हो जाएगा। तो इसकी जगह कितना आ जाएगा, थ्री बाई सेवन आ गया। यहाँ से देखिए 59 में से 28 घटाएंगे दोस्तों, 9 में से 8 जाएगा, एक बचा बचेगा, बच्चा भी बता देगा। 5 में से 2 जाएगा, बिल्कुल 3 बचेंगे दोस्तों। बच्चों वाले क्वेश्चन है, आपको भले ही यहाँ पे हार्ड क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, लेकिन जो सॉल्यूशन है बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो रहा है दोस्तों। तो 23 में से 9 घटाएंगे कितना आएगा दोस्तों, 14 आएगा। कितना आएगा, 14 आ जाएगा, 14 आ जाएगा। 13 में से 9 4 हो गया, एक में से एक में से 0 एक हो गया, चौदह बजकर इकतीस मिनट तीन बटे सात। इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दो बजकर, भाई चौदह को हम लिख सकते हैं दो, दो बजकर इकतीस मिनट तीन बटे सात, ये हमारा आंसर हो जाएगा। दो बजकर इकतीस सही तीन बटे सात मिनट, ये हमें टाइम बताएगा दोस्तों मिरर में। जो आपका टाइम दिया है दोस्तों वहां पे रियल टाइम जो आपको दिया nine twenty eight four by seven, उसका मिरर में इमेज क्या दिखेगा हमें two thirty one three by seven minute. इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। बिल्कुल आसान तरीका है आपका ये क्वेश्चन सोल्व करने का। हमें बस ये ध्यान रखना है जब भी फ्रैक्शन में दिया है तो हम यहाँ पे एक कर लीजिए ताकि एक में से हम आसानी से घटा सकते हैं। इधर साठ की जगह उनसाठ लिख दिया और एक मिनट इसमें से निकाल के इधर साइड में रख दिया ताकि एक में से चार बटे सात माइनस करना हमारे लिए इजी रहेगा दोस्तों। लिए चलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, उसी टाइप का क्वेश्चन है। मैं देखिए जब तक अपने को समझ नहीं आता तब तक ऐसे क्वेश्चन हम करते रहेंगे। हमें समझना है दोस्तों, एग्जाम के अंदर हमें एग्जाम क्रैक करना है तो थोड़े टफ क्वेश्चन भी करने पड़ेंगे। If the time in clock is four twelve one by two, चार बजकर साढ़े बारह minute, what time will appear in water, पानी के अंदर कैसे टाइम दिखाई देगा। यदि घड़ी में समय चार बजकर साढ़े बारह मिनट, बारह से एक बटा दो मिनट है तो जल प्रतिबिंब में कितना समय दिखाई देगा दोस्तों, हमें ये बताना है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, अभी सॉल्यूशन करेंगे तो आपको पता चलेगा बिल्कुल सिंपल है। ऐसे दिखने में भले ही थोड़ा उटपटांग लग रहा है, फ्रैक्शन में वैल्यू हमारे सामने दिख रही है, लेकिन उसका सॉल्यूशन बड़ा ईजी है दोस्तों। हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने आपको बताया था जब भी आपको जल प्रतिबिंब निकालना हो, जब भी क्या निकालना हो दोस्तों, जल प्रतिबिंब निकालना हो तो किसमें से माइनस करना है, 1790 में से, 1790 में से माइनस करना है। किसको करना है दोस्तों, चार साढ़े बारह को, चार बजकर साढ़े बारह मिनट, साढ़े बारह मिनट जो होता है दोस्तों, इसको क्या कर लेते हैं हम, एक को अलग कर लेते हैं। अभी जैसा हम करते थे एक को अलग कर लेते हैं, तो ये यहाँ पे हम माइनस करते थे सत्रह नब्बे में से, किस में से करते थे दोस्तों, सत्रह नब्बे में से करते थे। एक इधर माइनस कर लीजिए, एक मिनट को उधर साइड में रख लीजिए, एक मिनट को साइड में रख लिया, फ्रैक्शन वाली वैल्यू इसके नीचे रख लीजिए। अब यहाँ से माइनस कर लीजिए दोस्तों, अब यहाँ से माइनस करेंगे तो देखिएगा एक में से एक बटा दो जाएगा, कितना बचेगा दोस्तों, भाई पूरा एक है उसमें से आधा घटा देते हैं तो कितना हो जाएगा दोस्तों, एक बटे दो हो जाएगा। और नाइन में से टू जाएगा सेवन हो जाएगा दोस्तों, एट में से वन जाएगा सेवेंटी सेवन हो जाएगा। यहां से हम देखेंगे दोस्तों सत्रह में से चार जाएगा, कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। अब इसको पहले देख लीजिए, सतहत्तर है, सेवेंटी सेवन है दोस्तों। सेवेंटी सेवन का मतलब क्या होता है, एक घंटे सत्रह मिनट, एक घंटा सत्रह मिनट।
उसको आधे मिनट को तो एक बार साइड में रखिए। एक बार 77 का मतलब होता है, 77 का मतलब होता है एक घंटे सत्रह मिनट, और इधर तेरह दिया है, तेरह से तेरह का मतलब कितने बजे हैं हमारे, एक बजे हैं, तो एक हो गया इधर, एक हो गया इधर, एक प्लस एक कितना घंटा हो गया, एक प्लस एक कितना घंटा हो गया दोस्तों, दो बज गए, तो दो बजकर सत्रह मिनट, सत्रह मिनट और आधा मिनट और ऊपर, तो दो सत्रह एक बटा दो हमारा आंसर हो जाएगा। सिंपल तरीका दोस्तों, जो आपका जल प्रतिबिंब होगा, वाटर इमेज होगा, किसका, four twelve one by two का वाटर इमेज क्या हो जाएगा दोस्तों, जल प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, दो सही सत, दो बजकर सत्रह सही एक बटा दो मिनट। एक बार वापस से समझ लीजिए, बिल्कुल बेसिक तरीका है दोस्तों। यहाँ से हमने क्या किया था, सत्रह नब्बे में से हम घटाते हैं इसको, सत्रह नब्बे को हम सत्रह घंटे एटी नाइन मिनट, एक मिनट हमने क्या करा, एक्स्ट्रा साइड में कर लिया ताकि फ्रैक्शन वाली वैल्यू को हम आसानी से घटा सकें। तो एक में से आधा जाएगा दोस्तों, आधा बचेगा, बच्चा भी बता देगा। 89 में से 12 माइनस किया 77 आ गया, 17 में से 4 माइनस किया 13 आ गया। यहां से देखेंगे दोस्तों 77 वन बाई टू का मतलब 77 का मतलब क्या होता है दोस्तों, 77 का एक घंटा 17 मिनट, एक घंटा 17 मिनट, भाई एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, 60 इसमें से माइनस कर दिया, 17 मिनट बच गया पीछे, और ये आधा मिनट तो पहले से ही ऑलरेडी है। इधर 13 बजने का मतलब कितने बज रहे हैं दोस्तों, एक बज रहे हैं, तेरह बजने का मतलब एक बज रहे हैं, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे, दो टोटल मिला के कितने घंटे हो गए, दो बज गए, दो बज गए और सत्रह मिनट, सत्रह से ही एक बटा दो मिनट ये एक्स्ट्रा हो गया, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लिए चलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा सा सिंपल क्वेश्चन है, जैसे कि कल हमने क्लास में किए थे। देखिए, if the time in clock is ten twenty, what time it will show in water. देखिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा कम समझ आया है या क्वेश्चन कम समझ आया है तो इस क्लास को पहले कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि ये आपका अभी चल रहा है। और उसके बाद में वो जो पहला वीडियो था हमारे पहली क्लास थी दोस्तों, वो जरूर देखें, उसमें कुछ बेसिक चीजें करवा रखी है, उसके बाद में ये क्वेश्चन है तो आपको आसानी से इजीली समझ आ जाएगा। बिल्कुल क्लास को जरूर लाइक कर दीजिए जो दोस्तों, जो भी हमारी क्लास देख रहे हैं सबसे पहले क्लास को लाइक कर दीजिए। ये चलते हैं आपको सॉल्यूशन की तरफ। यदि घड़ी में समय दस बीस है, दस बीस है, जल प्रतिबिंब में कितना समय दिखाई देगा, हमें ये बताना है। बिल्कुल हमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है, सबसे पहले ध्यान ये देना कौन सा इमेज बताना है, कौन सा इमेज बताना, जल प्रतिबिंब बताना है दोस्तों। क्या बताना है, जल प्रतिबिंब बताना है। तो जल प्रतिबिंब निकालने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, सत्रह नब्बे में से घटाते हैं। टाइम क्या दिया है, दस बजकर बीस मिनट दिया है दोस्तों, यहां से माइनस कर लीजिए, नब्बे में से बीस जाएगा दोस्तों, सत्तर मिनट बचेगा, और यहां से कितना बच जाएगा, सत्रह में से दस जाएगा, सात बजकर सत्तर मिनट।
अब सत्तर मिनट को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, सत्तर मिनट को लिख सकते हैं एक घंटा वन आवर और कितने मिनट, दस मिनट एक्स्ट्रा। भाई एक घंटे में साठ मिनट हो गए, साठ मिनट चले गए, पीछे दस मिनट बचे, मतलब एक घंटा दस मिनट। यहाँ सात बज रहे हैं, एक ये भी तो आ रहा है एक घंटा और, तो टोटल मिला के यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों, आठ बजकर, भाई सात एक ये और एक घंटा इसमें मिला देंगे, आठ घंटा और दस मिनट, आठ बजकर दस मिनट ये अपना टाइम बताएगा। किस में बताएगा दोस्तों, जल प्रतिबिंब में बताएगा, वाटर इमेज में बताएगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहां से हमें ध्यान देना, जब भी आपको जल प्रतिबिंब निकालना हो दोस्तों तो हम सत्रह नब्बे में से घटाते हैं, आप साढ़े अठारह में से भी घटा सकते हैं, सत्रह नब्बे में से। आपको कहीं पे साढ़े अठारह में से माइनस करके देगा, बुक में पढ़ेंगे आप, किसी और टीचर से पढ़ेंगे, कोई साढ़े छः में से घटाएगा अगर आ, आपका टाइम छः बजे से पहले का दिया है और कोई आपको छः बजे के बाद का टाइम दिया तो साढ़े साढ़े अठारह में से घटा के देगा। तो वो अलग अलग टीचर का अलग अलग मेथड है दोस्तों सॉल्व कराने का। हमें आगे बढ़ना है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है दोस्तों। आपको बोला if the time in clock is 4:45 what time it will show in water and mirror image. अभी यहाँ पे दो हमें साथ में पूछा, वाटर इमेज भी पूछा है और जल प्रतिबिंब और दर्पण प्रतिबिंब, वाटर और मिरर दोनों इमेज पूछे। घड़ी में समय 4:45 है दोस्तों, ये जल और दर्पण प्रतिबिंब में कितना समय दिखाएगा हमें ये बताना है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों मिरर इमेज की। किसकी बात करते हैं? मिरर इमेज की बात करते हैं, दर्पण प्रतिबिंब की बात करते हैं। मिरर इमेज के अंदर क्या होगा दोस्तों, हमें पता किसमें से घटाना, सबसे पहले तेईस साठ में से घटाना है दोस्तों। तेईस साठ में से घटाना, टाइम क्या दिया है 445 दिया दोस्तों, 445 दिया है, चार बजकर पैंतालीस मिनट अगर आपकी घड़ी टाइम बता रही है राइट टाइम, तो आपका मिरर इमेज क्या बताएगा, मतलब वो जो घड़ी है दोस्तों साइड में मिरर रख दिया, उसके मिरर में कितना टाइम बताएगी हमें ये बताना। साठ में से पैंतालीस जाएगा दोस्तों पंद्रह मिनट बचेगा, और यहां से जाएगा तेईस में से चार कितना बचेगा उन्नीस बजकर पंद्रह मिनट, और इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों सात बजकर पंद्रह मिनट लिख सकते हैं। ये हमारा आंसर हो जाएगा जल जो water image sorry mirror image, ये हो जाएगा दर्पण प्रतिबिंब। अब अगर हमें निकालना है दोस्तों जल प्रतिबिंब या वाटर इमेज, वाटर इमेज अगर निकालनी है दोस्तों तो हम क्या करेंगे, हम किसमें से माइनस करेंगे दोस्तों, सत्रह नब्बे में से माइनस करेंगे। किसमें से माइनस करेंगे, सत्रह नब्बे में से घटाएंगे, किसको, चार पैंतालीस को घटा लेंगे। चार पैंतालीस को घटाएंगे सत्रह नब्बे में से कितना बचेगा दोस्तों, भाई यहाँ पे तेईस साठ में से घटाया था, उधर सत्रह नब्बे में से घटाना, नब्बे में से देखिए पैंतालीस जाएगा कितना बचेगा, पैंतालीस बचेगा, और सत्रह में से चार जाएगा दोस्तों कितना बचेगा, तेरह बचेगा। और इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, इसको लिख सकते हैं एक बजकर पैंतालीस मिनट। क्या लिख सकते हैं, एक बजकर पैंतालीस मिनट हमारा आंसर हो जाएगा। वाटर इमेज कितना होगा, एक बजकर पैंतालीस मिनट।
और दर्पण प्रतिबिंब कितना हो जाएगा? सात बजकर पंद्रह मिनट। ये हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल वाटर इमेज और मिरर इमेज, दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब के सारे डाइप, सारे जो डाउट है दोस्तों, मेरे ख्याल से आपके सबके कंप्लीट हो चुके हैं, कवर हो चुके हैं। अब कोई भी स्टूडेंट को कैसा भी डाउट नहीं, अगर आप, आपने हमारी दोनों क्लास देखी हो। अब लिए चलते हैं दोस्तों, कल हमने लास्ट में कुछ क्वेश्चन करे थे एंगल बेस्ड क्वेश्चन, जो clock के ऊपर मिनट हैंड और आर हैंड के बीच में आपसे एंगल पूछे जाते हैं, कोण पूछे जाते हैं दोस्तों, उस टाइप के क्वेश्चन आज हम करेंगे। और घंटे की सुई इतने मिनट में कितने का कोण बनाएगी, मिनट वाली सुई इतने सेकंड में कितने का कोण बनाएगी, उस टाइप के जो कल क्वेश्चन किए थे उसी को आगे बढ़ाते हुए हम चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की तरफ। अब दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है, ये क्वेश्चन हमने कर लिया था, इसके बाद ये क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन आपके सामने, what angle is made by minute hand in 32 second. Simple question है दोस्तों, हमें समझ आना चाहिए कि पूछ क्या रहा है। मिनट की सुई द्वारा 32 सेकंड में कितना कोण बनाया जाएगा, ये चीजें करें उससे पहले एक बेसिक कल वाला थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको, थोड़ा सा हम देख लेते हैं पिछली क्लास वाला। देखिए दोस्तों, आपको जैसे क्वेश्चन के अंदर बोला है, देखिए दोस्तों 360 डिग्री का कोण बनाती है जो 12 घंटे में एक घंटे वाली सुई, तो वो एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाएगी? 30 डिग्री का कोण बनाएगी। भाई 12 से बारह एक बारह घंटे में 360 का बनाती है तो एक घंटे में वो 30 डिग्री का बना लेगी। कौन सी घंटे वाली सुई? पर आर, पर घंटे में 30 डिग्री का कोण बनाएगी। कौन बनाएगी? घंटे की सुई, घंटे वाली सुई। ये हमने कल सीखा था। और वही जो एक घंटे में 30 डिग्री का कोण बनाती है, एक मिनट में कितने का कोण बनाएगी दोस्तों? एक मिनट में बनाएगी एक बटे दो डिग्री। कितना बनाएगी? एक बटे दो डिग्री पर मिनट। क्या बनाएगी दोस्तों? पर मिनट बनाएगी। कौन सी? घंटे वाली सुई की बात हो रही है दोस्तों। अगर बात करते हैं मिनट वाली सुई की, तो मिनट वाली सुई दोस्तों 360 डिग्री का कोण बनाती है 60 मिनट में। 360 डिग्री का कोण बनाती है 60 मिनट में, तो एक मिनट में वो कितना कोण बनाएगी दोस्तों? एक मिनट में बना लेगी 6 डिग्री का कोण, 6 डिग्री का कोण बनाएगी पर मिनट। पर मिनट बनाएगी दोस्तों। कौन सी? मिनट वाली सुई, मिनट वाली सुई। इसे हम बोलते हैं दोस्तों आर हैंड और इसे बोलते हैं मिनट हैंड।
ये चीजें हमने कल सीखी थी दोस्तों, बिल्कुल बेसिक चीज एक बार थोड़ी सी मैंने वापस बता दी है आपको, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने है, मिनट की सुई 32 सेकंड में कितना कोण बनाती है हमें ये बताना है। तो मिनट की सुई हमें पता है दोस्तों 5 मिनट में मिनट वाली सुई जो है दोस्तों 30 डिग्री का कोण बनाती है। तो वही एक मिनट जिसे हम 60 सेकंड बोलते हैं दोस्तों, कितना कोण बनाएगी, तीस बटे पांच, भाई पांच इधर था बट्टे में चला जाएगा उधर, कितना बन जाएगा दोस्तों, 6 डिग्री बन जाएगा। तो दोस्तों वो एक मिनट या 60 सेकंड में 6 डिग्री का बनाती है। तो अब हम देखेंगे एक सेकंड में कितने का कोण बनाएगी, एक सेकंड में छह बटे, भाई ये 60 था इधर गुणा में इधर भाग में चला जाएगा, कितना हो जाएगा, 10 बार कटेगा, ऊपर 6 का भाग एक बार जाएगा, एक बटे दस डिग्री हो गया। क्या हो गया दोस्तों, एक बटे दस डिग्री। जब एक सेकंड में एक बटे दस डिग्री का कोण बनाती है दोस्तों, तो 32 सेकंड में कितने का कोण बनाएगी, 32 सेकंड में क्या हो जाएगा, एक बटे दस इंटू बत्तीस हो जाएगा दोस्तों। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, 3.2 डिग्री। भाई देखिए 10 का भाग जाएगा, एक अंक छोड़ के पॉइंट लग जाएगा, 3.2 डिग्री हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल हमें समझ आना चाहिए कि करना क्या है। मिनट की सुई है दोस्तों, 32 सेकंड में कितना कोण बनाती है, बिल्कुल बेसिक तरीका, 5 मिनट में कोई सुई है दोस्तों 30 डिग्री का कोण बनाती है, तो वही एक मिनट में तीस बटे पांच मतलब 6 डिग्री का कोण बनाती है। एक मिनट को हम 60 सेकंड बोलते हैं दोस्तों, तो एक सेकंड में वो कितने का बनाएगी, छह बटे साठ का कोण बनाएगी। छह बटे साठ का मतलब एक बटे दस डिग्री होता है दोस्तों। एक सेकंड में जब एक बटे दस डिग्री बनाती है तो 32 सेकंड में इंटू बत्तीस कर देंगे दोस्तों, हमारा आंसर आ जाएगा 3.2 डिग्री, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। लिए चलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, कीजिएगा सभी लोग। अभी देखिए, what angle is made by second hand in 18 second. Second की सुई द्वारा 18 सेकंड में कितना कोण बनाती है। सेकंड की सुई जो है दोस्तों 18 सेकंड में कितना कोण बनाती है हमें ये देखना है। सबसे पहले हमें पता कोई भी सेकंड की सुई 60 सेकंड में 60 सेकंड में 360 डिग्री का कोण बनाती है, हमें पता है दोस्तों। तो वही एक सेकंड में कितना बनाएगी, 360 बटे साठ बनाएगी दोस्तों। यहां से काटेंगे, जीरो से जीरो कटेगा, छह से कटेगा छह बार, मतलब एक सेकंड में कितना कोण बनाएगी, छह डिग्री दोस्तों। एक सेकंड में जब छह डिग्री बनाती है तो कितने 18 सेकंड में, 18 सेकंड में कितना बना लेगी दोस्तों, छह इंटू अठारह कितना आ जाएगा दोस्तों, 108 डिग्री। 18 की टेबल अगर अपने को याद हो तो फटाफट से निकाल सकते हैं, वरना मल्टीप्लाई तो दुनिया ही करती है दोस्तों। हमें आगे निकलना है, एसएससी के अंदर सिलेक्शन लेना है दोस्तों, तो बिल्कुल हमें टेबल कुछ जो मैंने बेसिक चीजें बताई थी हमें याद करनी पड़ेगी। 18 जगह 108, 108 डिग्री हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल option B, B for Bombay. लिए चलते दोस्तों आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में आपसे पूछा what angle is made by hour hand in 45 second, घंटे की सुई द्वारा 45 सेकंड में कितना कोण, घंटे की सुई जो है दोस्तों 45 सेकंड में कितना कोण बनाती है हमें ये बताना। तो घंटे की सुई हमें पता है दोस्तों एक घंटे में कितना कोण बनाती है, 30 डिग्री। एक घंटे में हम बोलते हैं दोस्तों 60 मिनट, 60 मिनट मतलब एक मिनट में कितना बनाएगी, तीस बटे साठ, कितना हो गया दोस्तों, एक बटे दो डिग्री। और हमें पूछा है 45 सेकंड का, तो एक मिनट का मतलब होता है दोस्तों 60 सेकंड। 60 सेकंड में जब एक बटा दो डिग्री बनाती है तो एक सेकंड में कितना बनाएगी दोस्तों, एक बटे दो इंटू साठ हो जाएगा, एक बटे एक सौ बीस डिग्री दोस्तों। अब हम देखेंगे दोस्तों अगर हमें दिया है कि एक सेकंड में 120 डिग्री का कोण बनाती है तो कितने का पूछा है दोस्तों, 45 सेकंड में कितने का कोण बनाएगी, मतलब कितना हो जाएगा दोस्तों, एक बटे बीस, एक सौ बीस इंटू पैंतालीस दोस्तों कितना हो जाएगा, 15 से कटेगा दोस्तों 3 बार, 15 से कटेगा 8 बार, तीन बटे आठ डिग्री हमारा आंसर हो जाएगा, three by eight degree. Option C बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल तरीका है दोस्तों, हमें वैल्यू को काटना आना चाहिए, वैल्यू को समझना आना चाहिए, क्वेश्चन को समझना है कि पूछा क्या है। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन सेकंड हैंड का और लेते हैं। जैसे आपको अगर पूछा है सेकंड हैंड के लिए what angle is made by second hand in 32 second, कितने सेकंड में, 30 सेकंड, 32 सेकंड में। सेकंड वाली सुई 32 सेकंड में कितने का डिग्री का कोण बनाएगी, हमें ये बताना दोस्तों।
देखिएगा, जैसे आपको बोला है बत्तीस सेकंड दिया है और कौन सी कौन सी सुई दी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कौन सा सुई दिया हमें, सेकंड हैंड का बोला है। किसका बोला है? सेकंड हैंड का बोला है दोस्तों। सेकंड हैंड वाली सुई पांच सेकंड की अगर बात करें, पांच सेकंड की बात करें, कौन सी? सेकंड की सुई की। सेकंड की सुई दोस्तों पांच सेकंड में कितने का कोण बनाती है? पांच सेकंड में वो बनाती है तीस डिग्री का कोण। तो एक सेकंड में कितने का कोण बनाएगी दोस्तों? तीस बटे पांच का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों? तीस बटे पांच का मतलब छह डिग्री। और दिया कितना है? बत्तीस सेकंड। तो बत्तीस सेकंड में कितने का कोण बनाएगी दोस्तों? बत्तीस सेकंड में कितने का कोण बना लेगी? ये छह डिग्री आए यहाँ से, छह डिग्री इंटू कितने सेकंड का बोला है उतना कर लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, छह दूनी बारह, छह तीन अठारह, अठारह एक उन्नीस, वन नाइन्टी टू डिग्री, एक सौ बानवे डिग्री हमारा आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों। अब चलते हैं दोस्तों टाइप थर्ड की तरफ। टाइप थर्ड की बात करें तो हमें आप पूछेगा क्वेश्चन के अंदर टाइप थर्ड में, टाइप थर्ड में जो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों आपके एंगल से रिलेटेड पूछे जाते हैं कि आर हैंड और मिनट वाली सुई के बीच में कितने का कोण बनेगा। तो किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों? Angle between hour hand and minute hand of clock. Angle बताना होता है दोस्तों। एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको बताता हूँ, ज्यादा घूमेंगे नहीं, हमें फटाफट से जितना हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों उतना ही हमारे लिए आसान हो जा होते जाएंगे क्वेश्चन। हमें बिल्कुल एक सिंपल बेसिक सा फॉर्मूला याद करना। जब भी आपको दोस्त, दोस्तों थीटा पूछा हो, एंगल पूछा हो, हमें क्या याद करना है? Eleven by two into M minus H into thirty. एक फॉर्मूला आपको बेसिक सा याद करना और कुछ भी याद नहीं करना है। और भी कई तरीके होते हैं दोस्तों, इसी फॉर्मूले को घुमा फिरा के कैसे भी हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, लेकिन हम बिल्कुल एक सिंपल सा फॉर्मूला यहाँ पे लेते हैं, हमें इधर उधर भटकना नहीं है। हम एक ही फॉर्मूले को बेस बनाते हुए सारे क्वेश्चन करेंगे ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो, कोई भी आप, आपको जो है कंफ्यूजन ना हो। दोस्तों एक फॉर्मूला आपको याद रखना है। एम का मतलब यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों मिनट, क्या हो जाएगा? मिनट हो जाएगा। और यहाँ पे एच का मतलब हो जाएगा घंटा, आर हो जाएगा। हमें ये चीजें ध्यान रखनी है। थीटा हमारा क्या होता है दोस्तों? थीटा होता है कोण।
कितने डिग्री का कोण होगा वो हमें बताना है। तो लिए चलते हैं आपको सीधे क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, हमें ज्यादा घूमना नहीं, हम जितना ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों उतना ही हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। चलिए, आपको अगर क्वेश्चन देता है चार चालीस बजे, कितना देता है दोस्तों, चार बजकर चालीस मिनट पर घंटे व मिनट की सुई के बीच का कोण, सुई के बीच का कोण हमें बताना है दोस्तों। इन दोनों के बीच का कोण बताना है दोस्तों। तो हम देखेंगे चार चालीस दिया हमें टाइम, चार चालीस दिया। देखिए दोस्तों इधर थीटा हमारा क्या होता है, ग्यारह बटे दो into M minus H into thirty, ये हमारा फॉर्मूला होता है दोस्तों, ये हमारा फॉर्मूला है। अब थीटा की वैल्यू रख लीजिए, कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे दो, थीटा तो निकालना है, मिनट कितने दिए दोस्तों, चालीस मिनट दिए, माइनस एच कितने, चार घंटे हैं, इंटू तीस, क्या आ जाएगा आंसर, यहाँ से बीस बार जाएगा, ग्यारह दूने बाईस, दो सौ बीस हो जाएगा, माइनस तीस चौक एक सौ बीस हो जाएगा। यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा दोस्तों हमारा, थीटा क्या आ जाएगा, दो सौ बीस में से एक सौ बीस, सौ डिग्री आ जाएगा। अगर दोस्तों ध्यान से देखना, बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा इसे। अगर आपको 100 डिग्री ऑप्शन में मिल जाता है तब तो हमारा यही आंसर है। अगर 100 डिग्री ऑप्शन में नहीं मिलता है, अगर ये ऑप्शन में नहीं मिलता है तो हमें क्या करना है भाई, 100 डिग्री अगर ऑप्शन में ना हो तो क्या करना है, तो हमें क्या करना है, 360 में से इसको घटा लेना है। किसको घटा लेना, 360 में से 100 घटा लेना है। कितना आ जाएगा दोस्तों, 260 डिग्री आपका आंसर आ जाएगा, 260 डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। अब ये दो आंसर कैसा आए वो भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ। भाई ये clock है, इस clock के अंदर हमें पता है चार चालीस का टाइम दिया है। चार चालीस के टाइम में देखिए भाई पांच के लगभग ये इधर रहेगा घंटे वाली सुई, और इधर नौ बजते हैं, दस, ग्यारह और चालीस, ये मिनट वाली सुई यहाँ पे रहेगी चालीस के टाइम में। अब देखिएगा हम देखते हैं अगर ये वाला एंगल, तो ये वाला क्या है एंगल हमारा, क्योंकि ये देखिए ये आर हैंड है दोस्तों, ये मिनट हैंड है। अगर आर से मिनट, घंटे से मिनट देखा जाए, ये हमारा क्या है दोस्तों, are to minute, घंटे से मिनट के बीच का कोण आया दोस्तों 100 डिग्री, 100 डिग्री। अगर हमें टाइम देता है मिनट से आर वाला एंगल निकालना होता है। अगर ऑप्शन में 100 डिग्री नहीं हो दोस्तों तो हमें ये देखना होगा कि ये बड़ा एंगल भी ले सकता तो 360 में से माइनस करना है। यहाँ पे देखिए कितना कोण बन जाएगा भाई, ये वाला कोण तो बड़ा होगा, बाहर वाला तो ये बाहर वाला कोण बड़ा होगा। बाहर वाला कोण देखिए टोटल अंदर वाला बाहर वाला मिला के 360 डिग्री है, 360 में से माइनस कर लेंगे सो हमारा आंसर आ जाएगा 260 डिग्री। 260 डिग्री हमारा क्या होगा दोस्तों, मिनट टू आर, क्या हो जाएगा, मिनट टू आर, ये हमारा एंगल हो जाएगा। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं दोस्तों। ये हमारा एंगल वाला पार्ट है दोस्तों। आगे कल अगली क्लास में वापस से और इसकी प्रैक्टिस करेंगे, कुछ अच्छे क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने लेकर आएंगे दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी का। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिएगा और इस क्लास को लाइक करना नहीं भूले दोस्तों। धन्यवाद है आप सभी का।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.